एक गांव में एक गरीब किसान रहता था जिसका नाम हरि था। हरि अपनी पत्नी और दो बच्चों के साथ एक झोपड़ी में रहता था। हरि के पास एक छोटा सा खेत था जिसमें हरि और उसकी पत्नी काम किया करते थे और अपना गुजारा करते थे, लेकिन खेती से सही तरह उनका गुजारा नहीं चल पाता था। हरि बहुत परेशान रहता था कि वह ऐसा किया करे जिससे उसकी किस्मत बदल जाए और उसके बच्चे भी अच्छी शिक्षा प्राप्त कर सके।
एक दिन की बात है जब हरि अपने बच्चों को स्कूल में भर्ती करने के लिए अपने गांव के पास के स्कूल में बच्चों को लेकर गया, तब स्कूल के प्रिंसिपल ने बच्चों की फीस के बारे में बताया तो हरि ने कहा,
मास्टर जी, इतने पैसे तो नहीं हैं मेरे पास जो मैं इन बच्चों की शिक्षा पर खर्च कर सकूं, थोड़ा सा कम कर लो।
प्रिंसिपल ने कहा,
नहीं कर सकती। आपको बच्चों को पढ़ना है तो पढ़ाओ, वरना अपने बच्चों को ले जाओ। मैंने कोई धर्मशाला थोड़े खोल रखी है।
हरि ने कहा, मास्टर जी जैसे आपकी मर्जी, चलो बच्चों घर।
और तीनों स्कूल से घर के लिए निकल पड़ते हैं। हरि जब बच्चों के साथ घर पहुंचता है तो उसकी पत्नी ने पूछा,
क्या बच्चों को करवा आए स्कूल में भर्ती? बोलो ना, क्या हुआ? आप उदास क्यों हो?
हरि की आंखों में आंसू आ गए। हरि ने कहा,
भगवान भी हम गरीबों को बहुत दुख देते हैं। हम कितना मेहनत करते हैं फिर भी कुछ नहीं कर पाते। खेती में भी ज्यादा कुछ नहीं बचता। यह सुनकर उसकी पत्नी भगवान के मंदिर में रोते हुई गई और भगवान से रोते हुए कहने लगी,
क्या यही है तेरी मर्जी? क्यों सता रहे हो आप? क्या कसूर है हमारा?
ये सब देख भगवान ने एक ब्राह्मण का रूप रखा और मंदिर में आकर हरि की पत्नी से कहा,
क्या हुआ बेटी, बहुत परेशान नजर आ रही हो?
हाँ बाबा, मैं बहुत परेशान हूँ।
और उसने सारी बातें ब्राह्मण को बताईं।
ब्राह्मण ने कहा, ये लो बेटी जादुई टमाटर, इसको अपने खेत में लगाना और अपनी इच्छा हो वो इससे मांग लेना, ये तुझे दे देगा।
हरि की पत्नी वहां से घर आकर ये सारी बात हरि को बताती है। हरि और उसकी पत्नी टमाटर को ले जाकर खेत में बो देते हैं और उसकी देखभाल करने लगते हैं।
कुछ दिनों बाद उसमें टमाटर लगना शुरू हो जाते हैं। जैसा ब्राह्मण ने बताया वे वैसा ही करते हैं। जब भी उनको कुछ चाहिए होता है वो टमाटर तोड़कर ब्राह्मण ने जैसा कहा था वे वैसा ही करते हैं। इस तरह हरि अमीर बन जाता है और हरि अपने बच्चों को बड़े स्कूल में शिक्षा प्राप्त करने के लिए विदेश भेज देता है और शहर में नया मकान खरीद लेता है, कार खरीद लेता है और बहुत सी जमीन खेत खरीद लेता है और वे सभी खुशी खुशी अपना जीवन यापन करते हैं।